हेलो गाइस, punyashlok ahilyabai के आज के एपिसोड में दिखाया जाता है दुष्यंत वैद्य जी को लेकर ahilya के पास आता है और बोलता है कि छोटी रानी, आपने सारी जड़ी बूटियां राजवैद्य जी को दे दी थी ना? तो ahilya बोलते हैं कि हाँ, क्यों, क्या हुआ? और इसके बाद दिखाया जाता है Khanderao की तबीयत बिगड़ने लगती है और तभी वो गुट्टी लेने लगते हैं, लेकिन तभी वहाँ पर मल्हारराव सरकार आ जाते हैं। तो Khanderao गुट्टी को अपने बाजू में छुपा लेते हैं और बोलते हैं कि बाबा साहब आप यहाँ? तो मल्हारराव बोलते हैं कि क्या बात है, इतने परेशान क्यों लग रहे हो? तो Khanderao बोलते हैं कि नहीं बाबा साहब, आप अक्सर इस तरह हमारे कक्ष में आते नहीं ना, आपने हमें बुला लिया होता तो हम आ जाते। तो मल्हारराव बोलते हैं कि आ तो जाते, लेकिन आज हमें आना पड़ा, पता है क्यों? क्योंकि जब कोई बेटा कामयाबी हासिल करे तो बाप का सीना चौड़ा हो ही जाता है, और आज तो तुमने वो कामयाबी हासिल की है कि हमें मजबूरन तुम्हारे कक्ष में आना पड़ा। तो Khanderao बोलते हैं कि हम समझे नहीं। तभी मल्हारराव Khanderao से बोलते हैं, और तभी Khanderao वो संदेश पढ़ते हैं। तो मल्हारराव बोलते हैं कि तुम्हारी इस उपलब्धि पर हम बहुत खुश हैं। दिल्ली के बादशाह का संदेश है, उन्होंने तुम्हारी शर्तें मान ली है, वो खुद अपने हाथों से तुम्हारी कमर पर तलवार बांधने के लिए तैयार हैं। बहुत खूब Khanderao, वो चाहते हैं कि तुम वहां जाकर उन्हें सूरजमल से बचाओ। और इसके बाद दिखाया जाता है वैद्य जी ahilya से बोलते हैं कि हमने जांच पड़ताल कर ली है, आपके आदेश अनुसार हमने फिर से जड़ी बूटियों का निरीक्षण किया, पर हमें कुछ भी आपत्तिजनक नहीं मिला। तो ahilya बोलते हैं कि लेकिन ऐसे कैसे हो सकता है, मेरी गणना इतनी गलत नहीं हो सकती। नहीं वैद्य जी, उस गुट्टी में कुछ ना कुछ जरूर मिला है जो आप समझ नहीं पा रहे हो। और ahilya नरोबा से बोलती है कि आपने नीमा जी में कुछ ऐसा देखा है, मेरा मतलब उनके चाल चलन में, उनकी बात में, जो कि आपत्तिजनक हो। तभी वो बोलता है कि हाँ, नीमा जी हाथ में कुछ रगड़ रहा था। तो ahilya बोलते हैं कि इसका मतलब वो निश्चित रूप से कुछ ना कुछ जरूर गुट्टी में मिलाता है, इसलिए तो निरीक्षण करने के बाद भी आपको कुछ नहीं मिलता वैद्य जी। तो वैद्य जी बोलते हैं कि हाँ, ये हो सकता है, फिर तो यह पकड़ना बहुत कठिन है। जो दूध नीमा जी छोटे सरदार जी को दे रहे हैं, जब तक वो मेरे हाथ में नहीं आ जाता तब तक मैं कुछ नहीं बता सकता। और तभी ahilya बाहर आती है और बाहर उसे रमजानी मिलती है। तो ahilya रमजानी से बोलते हैं कि आओ मेरे साथ। और इसके बाद दिखाया जाता है मल्हारराव Khanderao से बोलते हैं कि सच में मान गए तुम्हें, हम दाद देते हैं तुम्हारे आत्मविश्वास की, तुम्हारे आत्मविश्वास के सामने हमारी गणनाएं सब दरी की दरी रह गई। तो Khanderao बोलते हैं कि और फिर भी आप खुश हैं? तो मल्हारराव बोलते हैं कि तो क्या नाराज हो जाएं, बचपन में तुम हमेशा हमें पराजित कर देते थे, ऐसा तुम्हें लगता था, लेकिन सच तो यह है कि हम जानबूझकर हार जाते थे ताकि तुम जीत सको। तुम्हें खुश देखने के लिए हम तुमसे हार जाते थे। ये बात तुम अभी नहीं समझोगे क्योंकि मल्हारराव अभी छोटा है, जब वो बड़ा हो जाएगा तब तुम यह बात समझोगे कि बेटे की जीत में बाप की खुशी छिपी होती है। और बेटा कुछ ही दिनों में तुम्हें दिल्ली की मुहिम के लिए निकलना है, हम तैयारी करवाते हैं। और तभी मल्हारराव Khanderao के माथे पर हाथ लगाते हैं और बोलते हैं कि तुम्हें इतना पसीना क्यों आ रहा है? तो Khanderao बोलते हैं कि बस बाबा साहब ऐसे ही। तो मल्हारराव बोलते हैं कि तुम हमें स्वस्थ नहीं लग रहे हो। तो Khanderao बोलते हैं कि नहीं बाबा साहब, ऐसी कोई बात नहीं है, हम बिल्कुल ठीक हैं, और कहा ना थोड़ी थकान हो गई थी। तो मल्हारराव बोलते हैं कि अच्छी बात है अगर ऐसी बात है तो, पर इस समाचार के बाद तुम्हें ध्यान रहे कि तुम्हारे कदमों को डगमगाने का कोई अधिकार नहीं है, तभी ये कंधे मजबूत रहेंगे और इन कंधों पर तुम्हारा यह सर। और तभी Khanderao बोलते हैं कि बाबा साहब एक बात है जो आप बाबा साहब, हमने दरबार में गुरु जी की नियुक्ति को बहाल करने का फैसला लिया है और हमने हमारी सेना में उन्हें एक खास पद देने का भी वचन दिया है। और इसके बाद दिखाया जाता है रमजानी ahilya से बोलते हैं कि गुस्ताख की माफ छोटी रानी, हमने आपकी बात सुनी, हम इस काबिल तो नहीं है, पर हम आपकी कुछ मदद कर सके तो।
तो ahilya बोलते हैं कि आप रात में कितनी देर तक महफिल सजा सकती हैं? तो रमजानी बोलते हैं कि खुदा की नीमत है, आप जब तक चाहें तब तक। एक बार साज छिड़ जाए तो सुबह तक ना तो रमजानी के घुंघरू रुकेंगे और ना ही सुर। पर आप ऐसा क्यों पूछ रही हैं? तो ahilya बोलते हैं कि क्योंकि आज आपको ऐसी महफिल सजानी है। और इसके बाद दिखाया जाता है मल्हारराव Khanderao से बोलते हैं कि तुम बहुत बड़ी भूल कर रहे हो, तुम फिर से राजनीति को रिश्तों का जमा पहनाने और हम इसके सब। और तभी यहाँ पर ahilya भी आ जाती है। तो मल्हारराव बोलते हैं कि ये हम क्या सुन रहे हैं ahilya, Khanderao ने इतना बड़ा फैसला लिया, गुनू जी को सेना में नियुक्त कर दिया। उस समय जब उसके पिता का वध हुआ तुम्हारे हाथों से, गुनू जी की मनोदशा समझ रहे हैं आप लोग, बदले की आग जल रही होगी उसके मन में। तो ahilya बोलते हैं कि मैं वहीं थी लेकिन। तो मल्हारराव बोलते हैं कि लेकिन क्या, यह जानते हुए कि धनाजी सिर्फ वाड़े का नहीं पूरे मालवा का दुश्मन था। तो Khanderao बोलते हैं कि लेकिन बाबा साहब, गुनू जी बाबूजी खुद अपने बाबा साहब को गलत मानते हैं। तो मल्हारराव बोलते हैं कि मानते होंगे लेकिन फिर भी उनके बाबा साहब तो है ना वो। बोलो ahilya ये क्या है? तो ahilya बोलते हैं कि बाबा साहब मैं हर बात की गवाह हूँ और मैं आपकी बात से सहमत भी हूँ। तो Khanderao बोलते हैं कि ahilya तुम्हारी बात का क्या मतलब है? मतलब हम जो कर रहे हैं उसको कोई मतलब नहीं, हमारा हर निर्णय गलत है, यही कह रही हो ना तुम। और बाबा साहब कुछ देर पहले आप हमारी तारीफ कर रहे थे, क्या वो झूठ था? तो मल्हारराव बोलते हैं कि नहीं वो झूठ नहीं था, हमें तुम्हारे फैसले पर पूरा भरोसा है। पर लेकिन, तो Khanderao बोलते हैं कि लेकिन क्या बाबा साहब? तो मल्हारराव बोलते हैं कि अब से तुम्हारे हर फैसले की कामयाबी तुम्हारी होगी और ना कामयाबी भी तुम्हारी होगी। तो Khanderao बोलते हैं कि जी बाबा साहब हमारी होगी। और इतना कहकर वो वहां से चले जाते हैं। और इसके बाद दिखाया जाता है Khanderao गुनू जी के पास आते हैं और बोलते हैं कि हमने बाबा साहब से आपकी सेना में नियुक्ति के लिए अनुमति ले ली है और हम बहुत ही जल्द दिल्ली की मुहिम के लिए रवाना होंगे जिसमें आप हमारे साथ चल रहे हैं। तो गुनू जी बोलते हैं कि बहुत बहुत धन्यवाद Khanderao, अब आप देखना हम आपका साया बनकर चलेंगे। और इतना कहकर गुनू जी Khanderao को गले लगा लेते हैं। और इसके बाद दिखाया जाता है मल्हारराव ahilya से बोलते हैं कि कुछ दिनों से हम Khanderao के व्यवहार में परिवर्तन देख रहे हैं। अभी कुछ देर पहले उसका चेहरा पसीने से तरबतर था, उसका इलाज राजवैद्य जी से क्यों नहीं करवा रही? ahilya क्या ऐसी कोई बात है जो हमारे लिए जानना बहुत जरूरी है? तो ahilya बोलते हैं कि मुझे शक है कि छोटे सरदार जी की दवाई में कुछ मिलाया जा रहा है और इस शक को यकीन में बदलने के लिए मुझे सबूत चाहिए। बाबा साहब मैं आपसे एक इजाजत चाहती हूँ। बाबा साहब मैंने हर विभाग के मुख्य लोगों के लिए आज रात को रमजानी की महफिल सजाई है। जो दिन रात हमारे लिए काम करते हैं उनके मनोरंजन का सोचना भी तो हमारी जिम्मेदारी है ना। तो मल्हारराव बोलते हैं कि किसे पूरी रात अपने घर से दूर रखने की योजना है? तो ahilya बोलते हैं कि नीमा जी को। बाबा साहब जैसे मैंने सोचा है अगर वो योजना पूरी हो जाए तो कल सुबह तक छोटे सरदार जी की बीमारी का राज हमें पता चल ही जाएगा। तो मल्हारराव बोलते हैं कि इसके लिए तुम्हें कुछ भी करना पड़े तुम कर सकती हो। तो इसी के साथ ही आज का एपिसोड खत्म होता है और आने वाले एपिसोड में देखने को मिलेगा ahilya नीमा जी के घर पर छानबीन कर रही होती है, लेकिन तभी यहाँ पर नीमा जी आ जाते हैं। और इसी के साथ ही आज का एपिसोड खत्म होता है। तो वीडियो पसंद है तो लाइक करें और इस तरह के अपडेट जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।